Hinduism history. Hinduism दोस्तों एक ऐसा रिलीजन है जो हजारों सालों से जीवित है, एक ऐसा ट्रेडिशन जिसने इंडियन सबकॉन्टिनेंट में जन्म लिया और यहां के कल्चर को शेप किया। hinduism सिर्फ एक रिलीजन ही नहीं बल्कि मेजॉरिटी ऑफ इंडियंस की इंटेग्रल पहचान भी है। लेकिन दोस्तों, hinduism एक ऐसा शब्द है जिसे खुद को हिंदू कहने वाले भी अक्सर पूरी तरह नहीं समझते। कोई इसे रिलीजन कहता है तो कोई इसे एक Way of Life बताता है। आखिर hinduism का सही मतलब है क्या? अपनी इस वीडियो में हम इसी सवाल का जवाब जानने की कोशिश करेंगे और समझेंगे कि hinduism कैसे Way of Life की तरह शुरू होकर एक रिलीजन के फॉर्म में डेवलप होता है। दोस्तों, hinduism दुनिया के सबसे पुराने रिलीजन्स में से एक है। इसकी शुरुआत कब हुई, इसका कोई डेफिनेट आंसर नहीं मिलता, लेकिन ऐसा माना जाता है कि यह 4000 सालों से भी पुराना है। आज दुनिया के लगभग हर कोने में hinduism को फॉलो करने वाले लोग रहते हैं, जिनमें से 90% इंडिया को बिलोंग करते हैं। फॉलोअर्स के मामले में लगभग 900 मिलियन फॉलोअर्स के साथ hinduism क्रिश्चियनिटी और इस्लाम के बाद तीसरा सबसे बड़ा रिलीजन है। इसी के साथ साथ संस्कृत लैंग्वेज एक इंपॉर्टेंट लैंग्वेज जुड़ती है जो इसी के साथ ग्रो हुई और जिसने hinduism के बिलीफ सिस्टम्स को स्प्रेड करने में इंपॉर्टेंट योगदान दिया। माना जाता है कि प्रोटो इंडो आर्यन और प्रोटो इंडो यूरोपियन लैंग्वेजेस भी संस्कृत से ही डेवलप होती हैं। आइए सबसे पहले हिंदू शब्द के ओरिजिन को समझते हैं। Origins of the word Hindu. दोस्तों, हिंदू शब्द नॉर्दर्न इंडिया में फ्लो होने वाली रिवर इंडस से डिराइव हुआ है। एंशिएंट टाइम्स में इस रिवर को सिंधु नाम से जाना जाता था, लेकिन जब पर्शियंस का माइग्रेशन इंडिया में होता है तो वो इसे हिंदू कहते हैं और यहां के लैंड को हिंदुस्तान और रहने वाले लोगों को हिंदूज का नाम देते हैं। इस तरह हिंदू शब्द को पहली बार सिक्स्थ सेंचुरी बीसीई में पर्शियंस ने यूज किया था। उस समय hinduism शब्द एक कल्चरल से ज्यादा जियोग्राफिकल लेबल हुआ करता था। आगे चलकर इसे हिंदूज की रिलीजियस प्रैक्टिसेस को डिस्क्राइब करने के लिए यूज किया जाने लगा। रिलीजियस बिलीफ्स को डिफाइन करते हुए hinduism शब्द का रेफरेंस पहली बार सेवेंथ सेंचुरी सीई के एक Chinese text record of the western regions by Xuanzang में मिलता है। लेकिन ऐसा भी माना जाता है कि रिलीजियस प्रैक्टिसेस और बिलीफ्स को डिस्क्राइब करने के लिए इंग्लिश टर्म hinduism का यूज इतना पुराना भी नहीं है। कहा जाता है कि इसे पहली बार 1816-17 में राजा राम मोहन रॉय ने यूज करना शुरू किया था। इसके बाद 1830 के अराउंड ब्रिटिश कॉलोनियलिज्म को अपोज करने और खुद को बाकी रिलीजियस ग्रुप से अलग दिखाने के लिए इंडियंस ने hinduism को अपना रिलीजन बताना शुरू कर दिया था।
ये वही समय था जब हिंदुस्तानी अपनी आइडेंटिटी के लिए सोल सर्चिंग कर रहे थे। ये तो बात हुई हिंदू और hinduism शब्द के ओरिजिन की, लेकिन शब्द यानी कि टर्म तो बाद में आया था। इससे जुड़े बिलीफ्स और प्रैक्टिसेस का ओरिजिन और भी पुराना है। How did hinduism start? दोस्तों, क्रिश्चियनिटी और इस्लाम की तरह hinduism का कोई सिंगल फाउंडर नहीं है और इसका ओरिजिन रिकॉर्डेड history से भी पुराना समझा जाता है। हिंदूज अपने रिलीजन के लिए सनातन धर्म टर्म यूज करते हैं, जिसका मतलब है इटर्नल फेथ, यानी कि ऐसा धर्म जो हमेशा से है। इंडस वैली सिविलाइजेशन में कुछ ऐसे एविडेंस मिले हैं जो या तो hinduism का पार्ट है या उसे इन्फ्लुएंस करते हैं। उदाहरण के तौर पर यहां मिलने वाली proto Shiva seal, mother goddess को रिप्रेजेंट करने वाली टेराकोटा फिगरीन्स, स्वास्तिकास, लिंगास, सेक्रेड एनिमल्स की इमेजेस एटसेट्रा आज hinduism का एक पार्ट है। इसलिए यह माना जाता है कि किसी ना किसी फॉर्म में hinduism उस समय से एग्जिस्ट कर रहा था। ऑर्गेनाइज्ड तौर पर hinduism की शुरुआत वैदिक कल्चर से मानी जाती है, क्योंकि इसी समय हिंदूज के सेक्रेड टेक्स्ट्स वेदास का ओरिजिन हुआ था, यानी कि hinduism का फर्स्ट लिटरेरी एविडेंस हमें वैदिक पीरियड में मिलता है। चलिए, ये तो समझ में आ गया कि hinduism का ना तो कोई फाउंडर था और ना ही कोई डेफिनेट डेट है इसकी शुरुआत की। लेकिन कुछ कोर बिलीफ्स हैं जो hinduism को डिफाइन कर सकते हैं। आइए जानते हैं कोर बिलीफ्स। दोस्तों, hinduism एक ऑर्गेनाइज्ड रिलीजन नहीं है और किसी सिंगल सिस्टमैटिक अप्रोच से इसके वैल्यू सिस्टम को नहीं समझा जा सकता, और ना ही टेन कमांडमेंट्स की तरह हिंदूज के पास कोई सिंपल सेट ऑफ रूल्स हैं। hinduism के बिलीफ्स अक्सर लोकल, रीजनल, कास्ट और कम्युनिटी ड्रिवन प्रैक्टिसेस से इन्फ्लुएंस होते हैं। लेकिन फिर भी कुछ ऐसे बिलीफ्स हैं जो सभी वेरिएशंस में कॉमन कहे जा सकते हैं। इन्हें ही हम कोर बिलीफ्स कह रहे हैं। इसमें सबसे पहले आता है एक सुप्रीम बीइंग में विश्वास, जिसे hinduism में ब्राह्मण कहा गया है। इसके अलावा कॉन्सेप्ट ऑफ कर्मा, सोल यानी कि आत्मा, रीइंकार्नेशन यानी पुनर्जन्म और मोक्ष hinduism के सेंट्रल बिलीफ सिस्टम का पार्ट है। सोल या आत्मा का कॉन्सेप्ट कहता है कि सभी लिविंग क्रीचर्स में आत्मा होती है, जो कि ईश्वर का ही अंश होती है। कर्म का कॉन्सेप्ट hinduism में बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसके अनुसार लोगों के एक्शंस ही उनकी प्रेजेंट लाइफ और फ्यूचर लाइफ को डिटरमिन करते हैं। hinduism में लाइफ के चार मेन एम्स बताए गए हैं: धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष। मोक्ष की प्राप्ति के बाद साइकिल ऑफ बर्थ्स का एंड हो जाता है और आत्मन सुप्रीम सोल में मिल जाती है। योग, जिसका अर्थ है यूनियन विद गॉड, भी hinduism का एक इंपॉर्टेंट पार्ट है।
लोगों को दुनिया भर में hinduism का पता हो ना हो, पर योग का जरूर पता होता है। 2015 से जब से हर साल इंटरनेशनल योगा डे 21 जून को मनाया जाता है, तब से ये और फेमस हुआ है और लोगों को इसके real world benefits for physical, mental and spiritual wellbeing भी समझ आ रहे हैं। आइए अब hinduism के मेजर गॉड्स और सेक्रेड टेक्स्ट्स की बात करते हैं। Major gods, sacred texts and different sects. दोस्तों, हिंदू वैसे तो एक सुप्रीम बीइंग में विश्वास करते हैं। सुप्रीम बीइंग यानी कि ब्राह्मण का कॉन्सेप्ट एक फॉर्मलेस गॉड, अल्टीमेट रियलिटी या ओमनी प्रेजेंट एनर्जी की तरह है। इसी के साथ साथ hinduism में कहा गया है कि इसके अलग अलग रूप हो सकते हैं। यहीं से पॉलीथीइज्म का कॉन्सेप्ट आता है। hinduism के अनुसार सब कुछ ईश्वर का ही एक अंश है और ये फॉर्म्स एंड अवतार्स मनुष्यों का भला करने के लिए लिए जाते हैं। इसी के साथ साथ हिंदू नेचर वर्शिप भी करते हैं। hinduism में प्लांट्स से लेकर एनिमल्स तक सबकी पूजा होती है। नेचर वर्शिप करने के पीछे साइंटिफिक रीजंस भी हैं, जैसे कि hinduism में बैनियन ट्री की वर्शिप का कॉन्सेप्ट है और हम सभी जानते हैं कि ये ट्री 24 घंटे ऑक्सीजन देता है, यानी कि hinduism के फॉलोअर्स भी इस ट्री की इंपॉर्टेंस को जरूर समझते थे। इसी तरह मेडिसिनल वैल्यू वाले तुलसी प्लांट, आंवला यानी कि इंडियन गूसबेरी जैसे ट्रीज को भी पूजा जाता है। कोरोना के समय जब विटामिन सी को अच्छे से लेने की सलाह दी गई, तब हम सबने आंवला का सेवन और शुरू कर दिया। आयुर्वेद इसे सुपर फूड बुलाता है और हमें हर रोज इसे लेने की सलाह भी देता है। इसके अलावा वैदिक पीरियड में जहाँ इंद्र को मेजर गॉड की तरह पूजा जाता था, वहीं लेटर पीरियड में ट्रिनिटी का कॉन्सेप्ट डेवलप होता है। इसके अनुसार तीन मेजर गॉड्स हैं, Brahma the creator, Vishnu the preserver and Shiva the destroyer. Hinduism में फेमिनिन एनर्जी को भी वर्शिप किया जाता है। इसे गॉडेस शक्ति माना गया है और किसी दूसरे मेजर रिलीजन में गॉड को फेमिनिन फॉर्म में वर्शिप करने का कॉन्सेप्ट नहीं दिखता। इसके अलावा मल्टीपल गॉड्स एंड गॉडेसेस हैं जिन्हें अलग अलग एट्रीब्यूट से जोड़ा जाता है, जैसे कि लॉर्ड गणेशा को रिमूवर ऑफ ऑब्स्टिकल्स यानी कि विघ्नहर्ता कहा गया है, तो देवी सरस्वती को गॉडेस ऑफ नॉलेज। जिस तरह hinduism का कोई सिंगल फाउंडर नहीं है, ठीक उसी तरह बाइबल या कुरान के जैसे कोई सिंगल बुक भी hinduism को रिप्रेजेंट नहीं करती, बल्कि मल्टीपल टेक्स्ट्स हैं जो hinduism में सीक्रेट माने गए हैं। इसमें सबसे पुराने हैं चार वेदास, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद। हिंदू मान्यता के अनुसार वेदास इटर्नल ट्रूथ को रिप्रेजेंट करते हैं और खुद ईश्वर ने इन्हें सेजेस यानी ऋषिज को रिवील किया था। इसके अलावा Upanishads, Puranas, epics Ramayana and Mahabharata और भागवत गीता हिंदूज की मेजर होली बुक्स हैं।
बाकी रिलीजन्स की तरह हिंदूज के भी डिफरेंट सेक्ट्स देखने को मिलते हैं। इसमें चार मेजर सेक्ट्स हैं, वैष्णव, शैव, शक्त और स्मर्तस। वैष्णव लॉर्ड विष्णु को वर्शिप करते हैं, शैव लॉर्ड शिवा को और शक्त देवी शक्ति को। वहीं स्मर्ता ट्रेडिशन में फाइव डेटीज को एक सुप्रीम बीइंग का पार्ट मानकर वर्शिप किया जाता है। इनके अलावा और भी बहुत सारे सेक्ट्स और सब सेक्ट्स hinduism का पार्ट हैं। hinduism में मल्टीपल सेक्ट्स का डेवलपमेंट तो हुआ है, लेकिन बड़ी बात यह है कि इनके डेवलपमेंट में कोई हिंसा यानी वायलेंस देखने को नहीं मिलती। सभी सेक्ट्स एक दूसरे के साथ पीसफुली कोएग्जिस्ट करते आए हैं। इसकी बड़ी वजह यह है कि सभी हिंदू सेक्ट्स के कोर बिलीफ्स सेम ही हैं और फिलोसॉफिकल बेसिस पर ये एक दूसरे को काउंटर नहीं करते। एक दूसरे के एग्जिस्टेंस को सेक्ट्स रेडिली एक्सेप्ट करते हैं, क्योंकि टॉलरेंस hinduism का एक कोर बिलीफ है। यह तो बात हुई हिंदूज के रिलीजियस बिलीफ्स, उनके गॉड्स और मेजर टेक्स्ट्स की। अब hinduism के साथ इवॉल्व हुए सोशल सिस्टम के बारे में बात करते हैं। Evolution of Hindu social systems. दोस्तों, hinduism में सोशल ऑर्डर की फाउंडेशन वर्ण सिस्टम से बनती है। वर्ण सिस्टम का ओरिजिन ऋग्वेद के पुरुष सूक्त में मिलता है। इसके अनुसार सोसाइटी को चार वर्णास में डिवाइड किया गया है, ब्राह्मण्स, क्षत्रियस, वैश्यस और शूद्रस। ये डिवीजन कर्म के बेसिस पर किया गया था, जिसमें इंटेलेक्चुअल और स्पिरिचुअल एक्टिविटीज में काम करने वालों को ब्राह्मण कहा गया, पब्लिक को प्रोटेक्ट करने वाले यानी कि वॉरियर क्लास को क्षत्रियस, स्किलफुल प्रोड्यूसर्स को वैश्यास की कैटेगरी में रखा गया और अनस्किल्ड लेबरर्स को शूद्रस बोला गया। लेकिन आगे जाकर यह सिस्टम रिजिड होने लगा और बर्थ के बेसिस पर डिवीजन शुरू हो गया। इसके अलावा बहुत सी क्लासेस को वर्ण सिस्टम से बाहर रखा जाने लगा और उन्हें अनटचेबल्स मान लिया गया। इन्हें केवल मीनियल जॉब्स करने की अनुमति दी जाती थी। उसके बाद वर्णास में भी सब डिवीजन होने लगे और कास्ट सिस्टम यानी कि जातिज का डेवलपमेंट शुरू हो गया था, जिसकी वजह से सोशल सिस्टम बहुत ही कॉम्प्लेक्स हो गया। इसके साथ ही लोअर वर्णास और अनटचेबल्स के साथ इनइक्वालिटी का बिहेवियर किया जाने लगा। इन सब ईवल प्रैक्टिसेस ने सोसाइटल फैब्रिक को कमजोर कर दिया। सभी वर्णास के लिए अलग-अलग सोशल रूल्स के साथ ही डिफरेंट रिलीजियस रिचुअल्स भी प्रिस्क्राइब कर दिए गए थे। इसकी वजह से hinduism एक कॉम्प्लेक्स सोशल ऑर्डर नजर आने लगा था। इस कॉम्प्लेक्सिटी की वजह से ही सिक्स्थ सेंचुरी बीसी में बुद्धिज्म और जैनिज्म जैसे डिफरेंट रिलीजियस ट्रेडिशंस पॉपुलर होने लगते हैं। एक वक्त पर बुद्धिज्म और जैनिज्म का दबदबा पूरे इंडियन सबकॉन्टिनेंट में हो जाता है और hinduism कुछ हद तक डिक्लाइन होता दिखता है। लेकिन एक बार फिर hinduism को रिवाइव करने का काम भी शुरू होता है। Revival and reform in Hinduism.
दोस्तों, इतना पुराना रिलीजन होने के बाद भी hinduism आज तक सरवाइव कर रहा है। इसकी एक बड़ी वजह यह है कि समय समय पर hinduism में रिफॉर्म्स लाए गए और इसे रिवाइव किया जाता रहा। फिर चाहे वो सेवेंथ से एट्थ सेंचुरी के बीच शुरू हुए साउथ इंडियन भक्ति मूवमेंट के द्वारा किया गया हो या फिर अलग अलग आचार्याज के द्वारा। भक्ति मूवमेंट के दौरान अलवर्स और नायनार सेंट्स ने रिजिड कास्ट सिस्टम को चैलेंज किया। साथ ही रिचुअल्स और रिलीजियस प्रैक्टिसेस को भी सिंप्लीफाई करने का काम किया। उनके प्रयासों से ही hinduism, बुद्धिज्म और जैनिज्म से मिल रहे चैलेंजेस को मात दे पाता है। इतना ही नहीं, hinduism समय के साथ लोकल कल्ट्स और डेटीज को भी अब्जॉर्ब कर लेता है। फिर बात चाहे नागा कल्ट की हो, यक्ष यक्षिनी कल्ट की या फेमस जगन्नाथपुरी की, जिन्हें ट्राइबल डेटी माना जाता है। धीरे धीरे सब हिंदू पैंथियन का हिस्सा बन जाते हैं। यहां तक कि बुद्ध को भी विष्णु का एक अवतार बताया जाता है। यह स्ट्रैटेजी भी hinduism के सर्वाइवल में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। hinduism को रिवाइव करने की बात हो और आदि शंकराचार्य का नाम ना आए, ऐसा तो हो ही नहीं सकता। शंकराचार्य ने एट्थ सेंचुरी एडी में hinduism को रीऑर्गेनाइज और रिफॉर्म करने का काम किया। इन्होंने अद्वैत फिलॉसफी को पॉपुलराइज किया, जिसके अनुसार सिर्फ ब्राह्मण ही सत्य है और बाकी सारा संसार बस उसकी ही माया है। शंकराचार्य हिंदू फिलॉसफी को पॉपुलराइज करने के लिए पूरे इंडिया में ट्रैवल करते हैं। इस दौरान अलग अलग थिंकर्स के साथ वो डिबेट्स और डिस्कोर्सेज में भाग लेते हैं। इन्होंने इंडिया के फोर कॉर्नर्स में मॉनेस्ट्रीज एस्टैब्लिश की थी, जिन्हें मठस या पीठास कहा जाता है। श्रृंगेरी में शारदा पीठ, द्वारका में कलिका पीठ, बद्रिकाश्रम में ज्योति पीठ और जगन्नाथपुरी में गोवर्धन पीठ की स्थापना की गई। इन्हें hinduism के चार धाम कहा जाता है। इस तरह उन्होंने जियोग्राफिकली भी hinduism के फॉलोअर्स को जोड़ दिया था। इन्होंने पंचायतन फॉर्म ऑफ वर्शिप को भी पॉपुलराइज किया, जिसमें पांच डेटीज गणेश, शिव, विष्णु, सूर्य और देवी की एक साथ पूजा की जाती है। इसमें कहा गया है कि ये सभी सुप्रीम बीइंग यानी कि ब्राह्मण के ही अलग अलग फॉर्म्स हैं। इस तरह शंकराचार्य ने डिफरेंट सेक्ट्स को भी यूनाइट किया। इसके अलावा हिंदू स्क्रिप्चर्स को भी इन्होंने सिंप्लीफाई किया। शंकराचार्य ने वेदस, उपनिषद्स, पुराणास जैसे रिलीजियस टेक्स्ट्स पर कमेंट्रीज लिखकर इनकी टीचिंग्स को एक बार फिर से जीवित करने का काम किया था।
शंकराचार्य के बाद रामानुजा, माधवाचार्य जैसे सेंट्स ने भी hinduism को रिफॉर्म करने में अपना योगदान दिया। इसके बाद मिडीवल पीरियड में जब इस्लाम ने hinduism को चैलेंज करना शुरू किया तो निर्गुण और सगुण भक्ति सेंट्स ने hinduism को पॉपुलर बनाए रखा। इसमें रामानंद, कबीर, नानक, मीराबाई, तुलसीदास जैसे सेंट्स का योगदान रहता है। अगर मॉडर्न पीरियड की बात करें तो राजा राम मोहन रॉय, स्वामी दयानंद सरस्वती और स्वामी विवेकानंद जैसे रिफॉर्मर्स ने हिंदू ग्लोरी को एक बार फिर से रिवाइव किया था। नाइनटीन्थ सेंचुरी में इन सोशो रिलीजियस रिफॉर्मर्स की वजह से क्रिश्चियन मिशनरीज हिंदूज को कन्वर्ट करने में बहुत ज्यादा सफल नहीं रहते, जिस तरह की सफलता इन्हें अफ्रीका या दूसरी कॉलोनीज में मिली थी, इंडिया में वैसी सफलता देखने को नहीं मिलती। स्वामी विवेकानंद ने 1893 में शिकागो में ऑर्गेनाइज्ड वर्ल्ड रिलीजियस कॉन्फ्रेंस में जाकर वर्ल्ड स्टेज पर hinduism की फिलॉसफी को पॉपुलराइज किया। स्वामी जी की स्पीच पर कमेंट करते हुए एक अमेरिकन न्यूज़पेपर ने लिखा था कि ऐसे रिच रिलीजियस ट्रेडिशन वाले देश में क्रिश्चियन मिशनरीज को भेजने की क्या जरूरत है। इस तरह रेगुलर इंटरवल्स पर hinduism में रिफॉर्म मूवमेंट्स होते रहे हैं। हिंदू फिलॉसफी में कहा भी गया है कि जब जब धर्म संकट में आता है तब तब उसकी रक्षा के लिए खुद ईश्वर अवतार लेते हैं। इसलिए ये रिफॉर्म मूवमेंट्स हिंदू फिलॉसफी द्वारा भी जस्टिफाई किए जा सकते हैं। hinduism इटर्नल रहा है क्योंकि ये स्टैटिक नहीं है और इसमें खुद को नया बनाने की एबिलिटी भी दिखती है। अथर्ववेद में सनातन वर्ड का एक्सप्लेनेशन भी कुछ इसी तरह है। सनातनम एनम अहुह उत अद्याः स्यत पुनर्नवः। Meaning, they proclaim him to be eternal, but he may become new again even today. Hinduism का सबसे यूनिक फीचर है इसकी डाइवर्सिटी। डिफरेंट लेवल पर वेरिएशंस और डाइवर्सिटी होते हुए भी ये यूनिटी को कैसे रिप्रेजेंट करता है, ये समझने की जरूरत है। How Hinduism encompasses the concept of unity in diversity. दोस्तों, hinduism में असंख्य देवी देवताओं का कॉन्सेप्ट है, मल्टीपल रिलीजियस टेक्स्ट्स हैं, अलग-अलग सेक्ट्स भी इसका पार्ट हैं। साथ ही रिचुअल्स और बिलीफ्स में भी बहुत ज्यादा डाइवर्सिटी देखने को मिलती है। इस सब के बाद भी hinduism अपने फॉलोअर्स को यूनाइट करता है, क्योंकि हिंदू फिलॉसफी इतनी फ्लेक्सिबल है कि सभी व्यूज को इसने एक्सेप्ट किया है। hinduism में मान्यता है कि रास्ते अलग-अलग हो सकते हैं, लेकिन सबकी मंजिल एक ही है। hinduism तो बाकी रिलीजन्स को भी सत्य ही मानता है। इसमें कहीं भी ये कॉन्सेप्ट नहीं है कि hinduism के अलावा जो रिलीजन्स हैं वो ईश्वर की प्राप्ति का मार्ग नहीं हो सकते। इसी वजह से hinduism को एक टॉलरेंट रिलीजन भी बोला जाता है।
लेकिन टॉलरेंट शब्द इस कॉन्सेप्ट को जस्टिफाई नहीं करता, क्योंकि हिंदूज न सिर्फ दूसरे रिलीजन्स का सम्मान करते हैं बल्कि उन्हें भी hinduism की बराबरी पर ही रखते हैं। इसलिए hinduism में फोर्स्ड कन्वर्शन का कॉन्सेप्ट भी नहीं आता। hinduism की history में कभी भी दूसरे रिलीजन के अगेंस्ट धर्म के नाम पर वॉर नहीं हुए हैं। फिर चाहे वो वसुधैव कुटुंबकम की फिलॉसफी हो, जिसके अनुसार पूरा विश्व एक ही फैमिली माना जाता है, या फिर सर्वे भवन्तु सुखिनः जैसे हिम्स। hinduism हमेशा ही सबके कल्याण की बात करता आया है। hinduism में संपूर्ण मानव जाति के इक्वल वर्थ का भी कॉन्सेप्ट है। यह हमें इस एंशिएंट हिम से साफ पता चलता है। अज्येष्ठसु अकनिष्ठसु इति संभ्रात्रो वहादुहु सौभाग्यः, जिसका मतलब है कि no one is superior, none inferior, all are brothers marching forward to prosperity. यही वजह है कि आप चाहे शिव की पूजा करते हो या कृष्ण की, या फिर देवी के भक्त हों, या शायद किसी की पूजा ही ना करते हो, लेकिन फिर भी आप खुद को हिंदू कह सकते हैं। हिंदू होने के लिए ना तो किसी एक भगवान की वर्शिप करना कंपल्सरी है और ना ही किसी मंदिर में जाना। यहां तक कि किसी एंशिएंट स्क्रिप्चर की स्टडी करना भी मैंडेटरी नहीं है। hinduism तो सबको अपना मानता है। अगर आप खुद को हिंदू मानते हो तो आप एक हिंदू ही हो, फिर चाहे कितनी भी डाइवर्सिटी आ जाए, hinduism आपको उसके 900 मिलियन से ज्यादा फॉलोअर्स के साथ यूनाइट कर ही देता है। कंक्लूजन। दोस्तों, जैसे हमने देखा कि बाकी रिलीजन्स की तरह ना तो hinduism के पास कोई सिंगल फाउंडर है, ना कोई सिंगल टेक्स्ट और ना ही कोई सिंगल गॉड। इसीलिए इसे ट्रेडिशनल रिलीजन की डेफिनेशन में समझ पाना मुश्किल होता है। एक रिलीजन से ज्यादा ये अ Way of Life की तरह डेवलप होता है, लेकिन समय के साथ दूसरे रिलीजन्स का डेवलपमेंट शुरू होता है और ये सभी हिंदू Way of Life को चैलेंज करते हैं। इन्हीं को काउंटर करने के लिए और इनके कंपटीशन में hinduism एक रिलीजन की फॉर्म लेने लगता है। हिंदू परंपरा के अनुसार अपने धर्म को सनातन धर्म कहा गया है और धर्म शब्द की परिभाषा रिलीजन से अलग भी बताई जाती है। धर्म का मतलब एक सेट ऑफ रूल्स माना गया है और सनातन धर्म का मतलब हुआ ऐसे रूल्स जो हमेशा ही वैलिड रहते हैं। बाकी रूल्स एंड लॉज तो समय और कंडीशंस के अकॉर्डिंग चेंज होते रहते हैं, लेकिन जो हमेशा चलता रहे वही है सनातन धर्म। दोस्तों, hinduism को एक वीडियो में समझा पाना तो नामुमकिन जैसा टास्क है। फिर भी हमने कोशिश की है कि आपको hinduism की मूल बातों से परिचित कराया जाए। अगर आपको हमारी ये कोशिश अच्छी लगी हो तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और ये वीडियो अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करना ना भूलें। Thank you and God bless.